एक भाषा में व्यक्त विचारों को दूसरी भाषा में व्यक्त करना ही जो है अनुवाद। उस सामग्री को दूसरी भाषा में भाषांतरण करना यानी ट्रांसलेट करना ही अनुवाद है करके भोलानाथ तिवारी जी कहते हैं। एकते नम्मा शक्ति, यूनिटी is our strength, एकता ही हमारी शक्ति। एक भाषा या पाठ में निहित अर्थ को दूसरी भाषा में भाषांतरण करना ही अनुवाद है। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की Hindi प्रवक्ता। मेरे फर्स्ट PUC के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं आज आपको रचना भाग के अंतर्गत जो आपके लिए अनुवाद है, आज उसी के बारे में आपको जानकारी दूंगी। अनुवाद, अनुवाद यानी एक भाषा में जो निहित अर्थ है उसे दूसरी भाषा में भाषांतरित जो है करना ही अनुवाद है। एक भाषा या पाठ में निहित अर्थ या संदेश को जो है दूसरी भाषा में यथार्थ यानी जैसे है वैसा ही दूसरी भाषा में जो है व्यक्त करना, यानी उसे ट्रांसलेट करना, उसे अनुवाद करना, उसे भाषांतरण करना ही अनुवाद है। एक भाषा में व्यक्त विचार को दूसरी भाषा में व्यक्त करना ही जो है अनुवाद। कही गई बात को, कही गई बात को दूसरी भाषा में कहना जो है अनुवाद है। अनुवाद का अर्थ, अनुवाद शब्द की उत्पत्ति दो जो है शब्द मिलने से हुई है। एक अनु, दूसरा जो है वाद। वाद शब्द संस्कृत के वद धातु से लिया गया। जो है वाद शब्द जो है संस्कृत के वद, वद धातु से वाद शब्द जो है बनता है। तो यहाँ पर देखिए, वद का अर्थ है बोलना, वद का अर्थ वद यानी उसका अर्थ ही बोलना। वाद शब्द में अनु जो है, अनुवाद में जो अनु है वो उपसर्ग है। उपसर्ग जुड़कर जो है अनुवाद शब्द जो है वो बनता है। तो अनुवाद में अनु उपसर्ग है, वाद जो है संस्कृत के वद धातु से बना है। तो यहाँ पर ये दोनों शब्द मिलकर अनुवाद बनता है। और प्राप्त कथन को पुनः कहना, प्राप्त कथन को जो है पुनः कहना, इसका अर्थ है जो प्राप्त जो रहा रही पाठ्य सामग्री को फिर जो है दूसरी भाषा में कहना, यानी प्राप्त कथन को पुनः कहना। अंग्रेजी में इसे ट्रांसलेशन कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे ट्रांसलेशन कहा जाता है। यह शब्द भी दो शब्दों से बनता है, जैसे ट्रांस प्लस लेशन, ट्रांसलेशन, जिसका अर्थ है बात को दोहराना। ट्रांसलेशन का अर्थ है बात को दोहराना। ट्रांसलेशन भी दो शब्द से बना है, ट्रांस प्लस लेशन, ट्रांसलेशन, जिसका अर्थ है बात को दोहराना, बात को फिर से कहना दूसरी भाषा में। परिभाषा, यहाँ पर काईफोर्ट, काईफोर्ट ने कहा है, काईफोर्ट ने अपनी परिभाषा दी है अनुवाद के लिए। एक भाषा की पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा की समानार्थक पाठ्य सामग्री से यानी परिस्थापना ही अनुवाद है करके बताते हैं। एक भाषा में जो लिखी हुई पाठ्य को दूसरी भाषा यानी दूसरी भाषा की समानार्थक पाठ्य सामग्री से परिस्थापित, फिर उसे दोहराना, फिर उसे लिखना क्या है, दोहराना ही अनुवाद है। तो देवेंद्रनाथ शर्मा कहते हैं कि विचारों को एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करना ही अनुवाद है। यहाँ पर देवेंद्रनाथ शर्मा जी कहते हैं कि विचारों को, कोई भी एक विचार जो एक मूल भाषा में लिखी गई है उसे जो है एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करना ही अनुवाद है करके ये बताते हैं। भोलानाथ तिवारी कहते हैं किसी भाषा में प्राप्त सामग्री को दूसरी भाषा में भाषांतरण करना ही अनुवाद है करके भोलानाथ तिवारी कहते हैं। यानी यहाँ पर किसी भी भाषा, कोई भी भाषा हो, उसकी मूल सामग्री जो लिखी हुई जो मूल सामग्री है, जो पहले कोई एक भाषा में लिखता है प्रथम बार, वो जो है प्राप्त सामग्री जो पहले से ही है उस सामग्री को दूसरी भाषा में भाषांतरण करना यानी ट्रांसलेट करना ही अनुवाद है करके भोलानाथ तिवारी जी कहते हैं। तो दंगल झालटे ने दमगल झालटे ने कहा कि स्रोत भाषा के मूल पाठ के अर्थ को लक्ष्य भाषा के परिनिष्ठित पाठ के रूप में रूपांतरण करना ही अनुवाद। तो ये कहते हैं कि स्रोत भाषा यानी मूल भाषा, जिस भाषा में प्रथम बार लिखा गया हो, लक्ष्य भाषा यानी लक्ष्य भाषा यानी लिखी हुई बात जो कि एक जो सामग्री है जो कि पहले से ही लिखा हुआ जो है वो स्रोत भाषा है, जो लिखा गया उस भाषा को स्रोत भाषा कहते हैं, जो कि पहले से ही वो सामग्री उपलब्ध, उस भाषा को जो कि दूसरी भाषा में ट्रांसलेट करना यानी दूसरी भाषा यानी लक्ष्य भाषा।
तो जो है भाषा के मूल पाठ के अर्थ को जो है लक्ष्य यानी टारगेट लैंग्वेज जो कि दूसरी भाषा में रूपांतरित करना ही, परिनिष्ठित करना ही, पाठ के रूप में रूपांतरित, परिनिष्ठित यानी परिनिष्ठित पाठ के रूप में रूपांतरण करना ही जो है अनुवाद है करके दमगल झाल्टे ने कहा है। अनुवाद की आवश्यकता एवं महत्व। देखिए, अनुवाद की आवश्यकता न्यायालय, शिक्षा, सरकारी कार्यालय, विज्ञान एवं प्रौद्योगिक साहित्य और जनसंचार, अंतर्राष्ट्रीय संबंध और वाणिज्य संस्कृति आदि में अनुवाद का प्रयोग किया जाता है। ये सब जगह जहां पर न्यायालय यानी कोर्ट में, शिक्षा जो है उस शिक्षा में, सरकारी कार्यालयों में, सब में जो है इसका जो आवश्यकता है, इसका महत्व जो है वो बहुत ज्यादा है। तो इसीलिए इसकी आवश्यकता जो है सभी जगह, सरकारी कार्यालयों, शिक्षा में और जो है न्यायालयों में और विज्ञान में, प्रौद्योगिक बिजनेस में भी और जो है साहित्यिक संचार में भी, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में भी इसकी आवश्यकता जो है जरूरी है, बहुत ज्यादा ये महत्व रखता है। यहाँ पर देखिए अनुवाद प्रक्रिया, अनुवाद प्रक्रिया पर जो है नाइडा, नाइडा ने अनुवाद प्रक्रिया में निम्नलिखित तीन सोपान का जो है उल्लेख किया। तीन सोपानों का उल्लेखन जो है नाइडा ने किया है। तो वो बताते हैं कि विश्लेषण, अनुवाद में विश्लेषण होना जरूरी है यानी एनालाइसिस होना जरूरी है। अंतरण यानी ट्रांसफर होना जरूरी है, ये भी एक सोपान है। विश्लेषण एक सोपान है और अंतरण एक सोपान है, और पुनर्गठन यानी रिस्ट्रक्चरिंग जो है होना है। ये तीनों रिस्ट्रक्चरिंग जो है वो जो है ये तीनों सोपान जो है नायडा ने अनुवाद की प्रक्रिया में जो है उल्लेख किया है। अनुवाद की प्रक्रिया में इन्होंने उल्लेख किया है। अच्छे अनुवादक के गुण, एक अच्छा अनुवादक जब होता है, एक अच्छा ट्रांसलेटर जब बनता है तो उसमें कुछ गुण होने चाहिए। तो यहाँ पर कुछ गुण हैं, देखिए। भाषा का समुचित ज्ञान, भाषा, कोई एक भाषा पर उसे संपूर्ण तरीके से अधिकार होना चाहिए, यानी पूरी भाषा की उसे जानकारी होना चाहिए, उसे दो तीन भाषाएं अच्छी तरीके से आना चाहिए। ये भाषाओं का समुचित ज्ञान जो है उसमें होना चाहिए, ये एक प्रथम गुण है। उसे अच्छी तरह से भाषा जो है दो तीन भाषाएं जरूर आनी चाहिए। फिर संबंधित विषय का संपूर्ण ज्ञान, यानी जो भी संबंध, जो कि कोई भी एक विषय हो उससे संबंधित पूरा ज्ञान जो है उसके विषय पर जानकारी जो है ट्रांसलेट करने से पहले जिस विषय पर वो ट्रांसलेट कर रहा है वो सारा सारी संपूर्ण ज्ञान, संपूर्ण जानकारी उस विषय पर उसे होनी आवश्यक है। ये दूसरा गुण है। तो तीसरा गुण स्वतंत्र विचार शक्ति, उसे स्वतंत्र होकर यानी अपने स्वतंत्रता से जो है विचार करते हुए विचार करने की एक शक्ति जो है उसमें होनी चाहिए। फिर अनुवाद विधा का पूरा ज्ञान, अनुवाद करने की जो विधा है उसकी पूरी जानकारी उसे पहले से ही पता होनी चाहिए। फिर प्रामाणिकता एवं मौलिकता के गुण क्या है, वो निष्पक्ष होकर अनुवाद करना चाहिए, किसी के पक्ष में जो है अनुवाद नहीं करना चाहिए। और जो है वो प्रामाणिकता एवं मौलिकता के गुण उसमें होना जरूरी है। ये सारे जो गुण है एक अच्छे अनुवादक में होना जरूरी है। अनुवाद के कुछ प्रकार हैं। यहाँ पर देखिए अनुवाद जो है उसके दो ही प्रकार हैं, एक विषय वस्तु के आधार पर, दूसरे प्रकृति के आधार पर। तो ये दो जो है अनुवाद के प्रकार हैं। विषय वस्तु के आधार पर जो है एक साहित्यिक अनुवाद, एक साहित्यिक अनुवाद। तो इसमें जो है साहित्यिक अनुवाद में जो है वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद आते हैं। फिर यहाँ पर विज्ञान से संबंधित जो भी बातें होती है वो दूसरी भाषा में जो ट्रांसलेट होता है यानी उसे जो है अनुवाद किया जाता है वो वैज्ञानिक अनुवाद कहलाता है। इसी तरह वाणिज्य अनुवाद, वाणिज्य यानी जो कि बिजनेस के दौरान जो भी बातें होती है दूसरी भाषा में ट्रांसलेट करना, ये वाणिज्य अनुवाद। फिर मानविक समाज शास्त्रीय अनुवाद, फिर जो है प्रशासन यानी कानूनी तौर पर जो भी बातें होती है उसे दूसरी भाषा में ट्रांसलेट करना, ये साहित्यिक अनुवाद के अंतर्गत आता है। संचार माध्यमों का सामग्री का अनुवाद, संचार माध्यम यानी जो कि यहाँ पर संचार माध्यम का मतलब है न्यूज़पेपर, हर एक भाषा में इसे जो है वही एक कहे हुए विषय को हर एक भाषा में ट्रांसलेट करके लिखा जाता है। न्यूज़पेपर हो या कोई भी ऑनलाइन जो भी न्यूज़ आती है उसे ट्रांसलेट किया जाता है। तो ये क्या है, संचार माध्यमों का सामग्री का अनुवाद। तो ये जो पांच प्रकार है वो साहित्यिक अनुवाद के प्रकार है। और अभी प्रकृति के आधार पर जो अनुवाद है उसके अंतर्गत आठ प्रकार आते हैं। एक शब्द अनुवाद यानी शब्दों का अनुवाद होता है दूसरी भाषा में, फिर जो है भाव अनुवाद, फिर छाया अनुवाद, सार अनुवाद, व्याख्या अनुवाद, आशु अनुवाद, आदर्श अनुवाद, रूपांतरण। ये जो है प्रकृति के आधार पर आठ जो प्रकार हैं वो इस प्रकार है। हिंदी में अनुवाद कीजिए। देखिए आपकी एग्जाम है उस दृष्टि से, जो परीक्षा की दृष्टि से, जो कि आपको पांच अंक के लिए अनुवाद करने के लिए प्रश्न पूछे जाएंगे। हिंदी में अनुवाद कीजिए करके प्रश्न पूछे जाएंगे। तो उदाहरण के तौर पर कुछ प्रश्न मैंने यहाँ पर डाले हैं, जैसे कि देखिए पहले ತಾಜ್ಮಹಲ್ ಒಂದು ಸುಪ್ರಸಿದ್ಧ ಕಟ್ಟಡವಾಗಿದೆ। यहाँ पर प्रश्न जो है आपको कन्नड़ में भी रहेगा और अंग्रेजी में, और इसको जो आपके लिए आसान हो उस भाषा में पढ़िए, उसे अच्छी तरह से अनुवाद हिंदी में आपको करना है। तो पहला प्रश्न यहाँ पर कन्नड़ में देखिए, ತಾಜ್ಮಹಲ್ ಒಂದು ಸುಪ್ರಸಿದ್ಧ ಸುಪ್ರಸಿದ್ಧ ಕಟ್ಟಡವಾಗಿದೆ। Taj Mahal is a very famous monument. तो हिंदी में इसका अनुवाद हुआ है। देखिए ताजमहल एक सुप्रसिद्ध इमारत है। तो दूसरा प्रश्न, ಏಕತೆ ನಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ, यूनिटी इज अवर स्ट्रेंथ, एकता ही हमारी शक्ति है। तो इसी तरह और भी कुछ उदाहरण है। देखिए, ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಜನರು ಕೃಷಿಯ ಮೇಲೆ ಅವಲಂಬಿತರಾಗಿದ್ದಾರೆ। Most of the Indians depend on agriculture. तो यहाँ पर हिंदी में अनुवाद यहाँ पर देखिए उसका हुआ है, भारत में अधिकांश लोग कृषि पर निर्भर है। फिर और एक प्रश्न है, ಭಾರತವು ಶ್ರೀಮಂತ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯ ದೇಶವಾಗಿದೆ। तो India is a rich cultural country. तो इसके लिए हिंदी में अनुवाद, भारत देश सांस्कृतिक रूप से संपन्न है। भारत देश जो है सांस्कृतिक रूप से संपन्न है। और एक प्रश्न है, ಕನ್ನಡವು ನಮ್ಮ राज्य ಭಾಷೆಯಾಗಿದೆ। Kannada is our state language. तो यहाँ पर कन्नड़ हमारी राजभाषा है, कन्नड़ हमारी जो है राजभाषा है। इसी तरह आपको कोई भी प्रश्न कन्नड़ या अंग्रेजी में जो है दिया जाएगा, परीक्षा की दृष्टि से आपको पांच अंक के लिए प्रश्न पूछेंगे और कन्नड़ और अंग्रेजी में प्रश्न दिएंगे, उसमें जो है आपको हिंदी में अनुवाद करना पड़ेगा। तो हिंदी में आसानी से आप अनुवाद कर सकते हैं। जो भाषा कन्नड़ अगर आपको अच्छी तरह से समझ में आती है तो कन्नड़ में पढ़कर उसे समझिए, अगर अंग्रेजी में अच्छी तरह से समझ में आती है तो उसे समझते हुए हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो मैंने आज आपको अनुवाद के बारे में जानकारी दी है। धन्यवाद।